कर दोस्तों राजू सर के नाम से इस यूटीब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है एमसी की वीडियो की स्कड़ी के अंदर एक और नया वीडियो हम लेके आया है एमसी डेली नर्सिंग ऑफिसर एक्जाम के पॉइंट वीडियो में एक सेप्टमबर को नौट सेट एक्जाम होना है और उसके अंदर कुछ इमेज बेस और आर्टिकल्स के क्वेशन भी आते हैं तो वैसे डेली एमसी क्यूज यहां पे सौल करते हैं लेकिन बीच बीच में हम इमेज बेस और आर्टिकल के वीडियो भी लेके आएंगे आप लोगों से गुजारी सेगी वीडियो को ढंक से समझे ढंक से पड़े और इन सब चीजों को रिवाइज करते रहें और वो सारी इंपोर्टेंट चीजें जो एक्जाम के पॉइंट ओ व्यू में रहती है एक्जाम तक हम डेली लाने की पूरी कौसिस करेंगे और होप सो कि वो एक्जाम को आप एक्जाम में आपकी मैक्जीमम मदद करेगी तो बस जुड़े वेरिये चैनल से सेर और लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो का अनन्द लीजिए सबसे पहला स्लाइड है यह जो इंस्टुमेंट आपको यह पर दिख रहा है यह ने कहलाता है pon parker हेंड इस बोन पारकर हैंडल को है रहा जो थाय। जो कट लगाते हैं तो में तो यह कट लगाने की काम आता है। तो जो handle 3 number का होता है उस पे 10, 11, 12 और 15 नमबर की blade फिट हो जाती है, जो handle 4 number का होता है उसमें 18, 19, 20, 21, 22, 23 और 24 नमबर की blade फिट होती है, बाइड पारकर handle इसको नाम देते हैं BP handle और इस बाइड पारकर handle के अंदर दो नमबर है, तीन और चार और उस पे ये blade फिट होती है, दूसरी image इस तरह की है, ये जो आपको image दिख रही है, ये image emostatic forcep है, ये दोनों की दोनों जो forcep है, ये दोनों forcep जो है, इनको हम Spencer Wales emostatic forcep कहते हैं, simply emostatic forcep के नाम से जाना जाता है, इनका use होता है कि ये bleeding vessel ये blood vessel जो होती है, उनको hold करती है, इसके लाबा ये use होती है to split internal oblique and transverse abdominis during appendectomy, appendectomy appendix को remove करने का जो surgery है, उसमें दो तरह की muscle होती है, एक internal oblique muscle और दूसरी transverse abdominis muscle, इन दोनों को split करने में use की जाती है, और अगला इनका use है to do blunt dissection, किसी भी जगे को bluntly dissect करना है, अलग करना है, separate करना है, और blunt object से करना है, साफ से नहीं करना है, तब use करते हैं hemostatic forcep, इस तरह की दिखेगी, आपको यहाँ पर instrument आप देखें, और उनके use देखें, दोनों चीज़े साथ साथ में revise करते हैं, instrument से questions, exam में आते हैं, simply आपको image दी हुई होती है और पैचान नहोता वो क्या है, तो आप उसको आराम से पैचान सकते हैं, और इसके अलावा कभी कभी पूचा जाता है उसका use, तो हम दोनों ही चीज़े पढ़ रहे हैं, उसका सकल और उसका use, next है, यह जो image आपको यहाँ पर दिकर आए, यह image क्या कहलाता है, इसका जवाब है, कोच्टर इमोस्टेटिक फोर अपॉरसेपूर और बापक को निगो करने के काम आती है, तो मैनिस्कास को ओलुद करने में यूज आती है, और सबठाटर थायरेक्ट्रमी के अंदर भी इसको ूज किया जाता है, सब टोटल थायरेक्टर में जब करते हैं थायरेट ग्रेवन को रिमू करते हैं उसमें भी इसको यूज किया जाता है तो यह है कोचर्स इमोस्टर्टिक फॉर्सप कोचर्स इमोस्टर्टिक फॉर्सप अलका सा आगे की तरफ यह कोचर टाइप का यहां पर बना होता है इसको कोच्टर नाम इसलिए देते हैं और ब्लड वैसल को और जो है सर्जिकल ओप्रेशन के दौरान जो है वहां पर होल्डिंग परपस से इसको यूज करते हैं अगला यह जो इस्तुमेंत है इसको और कोचर थी ऑर यह देखिया थोड़ी साीज में चोटी होती है और से साइध होती है ज्यूड़ी मौस्क्यों की तरह मौस्क। कहते हcular कितले मचिछ चीतर आगे से थोड़ा सा है वह अंदर की तरफ मुड़ा होता है इसको मौस्क। मॉस्किटो इमस्ट्रीक फॉर्शेब यूज होती है ब्लड वैसल को होल्ड करने में फाइन होल्डिंग होती है इससे और दूसरा यूज है इसका पंक्चर दज़ मिजो अपेंडिक्स एट एन एवैस्कुलार साइट मिजो अपेंडिक्स को पंचर करने के काम होती जब अपिणडिस होते में इंफ्लांड होता है वहाँ पर भुए से तो उसको पंचर करने के पॉंट व्यू में भी मॉस्क्री टो फॉर्षिप उसको यूज किया जाता है इसके लावा यूजिन ऑप्रेशन आप इंफेंट्स में इनफेंट को आपरेट करते समय इसको काम में लेते हैं तो यह यूज रहते हैं मॉस्किटो इमोस्टटिक फॉर्ष कि अगला अपना लिस्टर साइनेस फॉर्सेप एक दम-प्लैन एक दम सीधा वॉर्सेप जो भी होते हैं उसमें यह जो आगे का जो इसका पार्ट होता है इसके अंदर जो है वह होरीजॉंटली वहां पे इसे लाइनिक होती है, इसलिए इसको फॉर्सेप कहते हैं फॉर्सेप जो होती है, ये ये साइनस फॉर्सेप जो है, इसको यूजिज करते है, IND के आंदर एफसिस जो हوتी है, उसको रिमू करने में एफसिस बाइ इ पहला आफ सीजाल को क्लीन करने में मदद करता है और आइंडी में एपसिज को जो है रिमूष करने में ये मदद करता नाम याद रखिएगा लिस्टर साइनस अगला यह जो है इस तरीके से आगे की तरफ से थोड़ा सा पिन पॉइंट और चोटा इसका और पिछे से थोड़ा लंबा इसके एंडल जो है इसको एलिस टिशू फॉर्सेप कहते हैं कई बार एक्जाम में पूछावा क्रेशन है एलिस टिशू फॉर्सेप यूज किया जाता है इसकीन को होल्ड करने में मैंना इसकीन जब हम इसको इसकीन के फ्लैप को रेज करते हैं तो इसकीन को होल्ड करने में यह मदद करती है इसकीन को होल्ड करने में इसको यूज करते है एलिस टिशू फॉर्सेप डिफरेंट टाप के इसकीन यूज है अगला इंस्ट्ुमेंट है अगे से इस तरीके से थोड़ा स़ गोमाव लिया वा और ऐसा अगर इंस्ट्ुमेंट आर्टिकल आपको दीके इसको बोलते हैा बैब कॉब टिस्शू फॉर्सेप यह पिक्चर देखेगा उसको पहच sources करिएगा फिर उसके यहां पर साथ साथ में आपको बताया जा रहा हूं बैपकॉप टिश्यू फोर्सेब यूज किया जाता है अपेंडिक्स को पिक अप करने में जब अपनेक्टमी करते हैं एक इंपोर्टेंट बात दूसरा इसको यूज करते हैं मद्द किया जाता है और इसको यूज किया जाता है होल में जो को होल्ड करके वहां से कट करके क्रोस्टेट को सेपरेट करने में इसको यूज किया जाता बैब कॉप टिश्यू फॉर्सेप इंपोर्टेंट फॉर्सेप है नाम याद रुखेगा सकल याद रुखिएगा एकडम प्ले और दाइसेक्शन में मदद करती है तो इसका यूज क्या है इस यूज तो होल्ड डेलिकेट विस्ट्र ओर्गन एक इंपोर्टेंट बात दूसरा यूज तो होल्ड वेसल और नर्व वाइल डाइसेक्टिंग डाइसेक्टिंग जब आप करते हैं डाइसेक्शन होता है उससे को होल्ड करने में इसको काम में लिया जाता है सो प्लेंड डिसेक्टिंग फॉर्षप जो है उसके तीन यूज अब डेलिकेट विस्ट्र ओर्गन ओल्ड यूज इन दौल्ड बलड वैसल और नर्व एंड होल्ड रनियल सेखिं हर्णियल रिपेर नक्स्ट प्लेंड डिसेक्टिंग फॉर्षफॉप स्कूर्ट में कहतेए इसको त्नह bawर में उस इसको इल्डाय इल्सम स्केन उप्लेंड इसको इमुज वो होती है यूज धादी है अगयन होल इसस्कालप करते है जब इसकालप की तुंज होती है scalp is a part of nervous system that cover the brain वैसे तो skin का part है लेकिन ये brain को cover करती है इसलिए इसको scalp बोलते हैं and it is also used to hold rectum seat while closure of abdomen जब abdomen को close करते है तो rectus की seat को hold करने में ये मदद करता है instrument का नाम है tooth force of tooth dissecting force of next needle holder ये जो image किसका है needle holder का और बहुत सिंपल है the needle while suturing करते है तो needle को hold करने में ये साम आता है instrument है myos seizure ये जो सीजर है ये myos seizure कहलाती है reduced to tap structure like linear L-bar rectum seat or entry of the abdomen इनको use करते है ये use की जाती है cut करने में delicate structure को like hollow viscera investing layer of deep fascia of the neck in thyroid surgery और इसके लावा इसको use किया जाता है raised skin flap AND saturation these use रहाते है myos seizure का यसारी की सारी की से जरी जो syजर है इनको myosu seizure के नाम से जाना जाता है और different type की surgical procedure में इनको काम में लिया जाता में डेकर है हineo suture cutting सीजर such a को cut करने वाली shading such a को cut करने वाली जो क।ट sutures on skin and mucos membrane such a को cut करने में जो seizure काम में लिया ज़ाता है इसको suture cutting seizure के नाम से जाना जाता है Health Suture Cutting seizure इसको नाम दिया जाता है तो यह कुछ important जो है articles को images के साथ में उनके use हमने पड़े इसी तरीके के मज़धार वीडियो को सुनने के लिए जुड़े वे रहे है मेरे YouTube चैनल से अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को सेर करें, कमेंट बॉक्स में अपना सुजाव जरूर डालें, इसके लावा एक काम करें, इस चैनल उस वीडियो को, मैग्जिममम लोगों तक पहुंचाने की जिम्हेदरी आज ही उटाए, क्योंक अपना सुजाव जरूर डालें कमेंट बॉक्स में, लेकिन पैनिक ना हो ये और जो चीजें बता ही जा रही है, उसको कंटस्ट कर लीजेगा, मैग्जिममम चीजें मैं जरूर डिलिवर करूंगा, मेरा पुरा ध्यान है आप लोगों के एक्जाम के लिए, तो डेफिनेट